Thoda Sa Baadal Thoda Sa Paani में हमें हाई वोल्टेज मेलोड्रामा देखने को मिल रहा है। हेलो दोस्तों, मैं हूं कोमल और आप अपना चैनल देख रहे हैं Bollywood Spy. वेल, जैसा कि हम एपिसोड में देखते हैं, प्रियंका नोयना से नज़दीकियां बढ़ाती है और अनुराग के बिहेवियर के लिए माफ़ी मांगती है और वो कहती है, अनुराग बस इतना चाहता है कि घर की पूजा में कोई विघ्न ना आए। आगे प्रियंका अपने आप को डॉक्टर अनुराग बासु की मंगेतर कहती है और नोयना शॉक्ड रह जाती है। आगे श्रेया अर्जुन से कहती है कि ये मत समझ लेना कि खेल खत्म हो गया है, तमाशा होना अभी बाकी है। चुटकी में सब कुछ खाक कर सकती हूँ मैं, ज़मीन पर आ जाओ नहीं तो मैं उतार दूंगी। आगे अर्जुन की माँ कहती है, अब से तुम श्रेया से दूर रहोगे और सुधर जाओ अब। आगे प्रियंका नोयना से कहती है, अनुराग ने काजोल की हेल्प की थी और उस सिंपैथी को काजोल प्यार समझ बैठी है। अनुराग इज़ वेरी क्लियर और मैं ट्रस्ट करती हूँ उस पर। आगे नोयना कहती है, मेरी दीदी के दिखावे पर मत जाना, अपनी सादगी का फ़ायदा उठाती है वो। आगे श्रेया अपना खेल शुरू कर देती है। वो नोयना को अपनी और अर्जुन की इंटीमेट पिक्चर्स दिखाती है और कहती है, तुम्हारी शादी हो रही है तो सोचा बता दूं कि अर्जुन इन सब में माहिर है, लड़की देखकर चाल बदल देता है। आगे श्रेया नोयना से कहती है, आयोन को और पूरी फैमिली को सब कुछ पता है। फैमिली चाहती है कि तुम दोनों की जल्द से जल्द शादी हो जाए ताकि सोसाइटी वालों का मुंह बंद हो जाए। काजोल इंटेलिजेंट थी, उसने शादी तोड़ दी, अब तुम्हारा नंबर है। मुझे लगा तुम स्मार्ट हो पर तुम पैशन के लिए सब कुछ कर रही हो। आगे नोयना कहती है, आपको क्या लगता है श्रेया भाभी, मुझे आप दोनों पर शक नहीं था। मैं बेवकूफ़ नहीं हूँ, मैं रास्ता नहीं बदलूंगी बल्कि अपने रास्ते का कांटा निकाल दूंगी। वहाँ पर प्रियंका अनुराग को काजोल से दूर करने के लिए अलग-अलग पैंतरे अपनाती है। आगे प्रियंका अपने दिल की बात अनुराग से कहती है पर अनुराग सुनता नहीं है। यहाँ एपिसोड खत्म हो जाता है। और अब ऐसे में देखना यह है कि प्रियंका काजोल की ज़िंदगी में तूफान कैसे लाती है। क्या मिस्टर बासु और काजोल एक हो पाएंगे? क्या प्रियंका खड़ी करेगी नई मुसीबत? जानने के लिए देखना ना भूले Thodasa Baadal Thodasa Pani. टेलीविज़न के लेटेस्ट अपडेट्स और चटपटी गॉसिप्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।